जैसा कि आपने पिछले एपिसोड में देखा था, एक बीन की आवाज़ सुनकर काव्या का नागिन रूप उस पर हावी हो रहा था। अब आगे, काव्या राज से झूठ बोलकर उसे रेस्टोरेंट से बाहर निकाल लाती है। साथ ही साथ अभी भी वो आवाज़ उसे सुनाई दे रही होती है। ना चाहते हुए भी काव्या अपने नागिन रूप में आ जाती है और नागिन बनकर ज़मीन पर फन मारने लगती है। तभी खुद पर कंट्रोल करने की कोशिश करती है।
ये क्या हो रहा है मुझे? ये कौन बजा रहा है बीन? मुझे जल्दी से जल्दी नाग गुरु के पास जाना होगा।
इतना कहकर काव्या वहाँ से रेंगते हुए सीधा नाग गुरु के पास पहुँच जाती है और अपने दूसरे नागिन रूप में आ जाती है।
गुरुजी, मेरी मदद करिए। ये आवाज़ मुझे पागल कर रही है।
कौन सी आवाज़? मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा है।
काव्या की साँसें रुकने लगती हैं। काव्या हांफते हुए।
ये बीन की आवाज़ जैसे मेरी सांसों को रोक रही है। कुछ करिए।
नाग गुरु तुरंत पास में रखी हुई लाल गुलाल को उठाकर काव्या के ऊपर फेंक देते हैं, जिससे काव्या को वो बीन की आवाज़ सुनाई देनी बंद हो जाती है।
धन्यवाद गुरुजी। वैसे ये कौन सी आवाज़ थी? ये कोई मामूली बीन तो नहीं थी। इसकी आवाज़ मुझ पर इतना असर क्यों कर रही थी?
ये किसी तांत्रिक का काम है। कोई तुम्हें अपने जाल में फांसना चाहता है, ताकि वो तुम्हारा राज दुनिया के सामने खोल दे। तुम्हें याद रखना होगा, तुम हर वक्त अपने दुश्मनों से घिरी रहती हो। हर एक कदम तुमको फूंक फूंक कर रखना होगा।
ठीक है नाग गुरु, अब मुझे चलना चाहिए।
काव्या वहाँ से फिर नागिन का रूप लेकर रेंगते हुए घर से बाहर निकल पड़ती है। घर आकर फिर इंसानी रूप लेकर घर के अंदर जाती है, जहाँ राज, रवीश और काम्या सभी काव्या का इंतज़ार कर रहे होते हैं।
काव्या, तुम ठीक तो हो?
हाँ मैं ठीक हूँ।
तुम रेस्टोरेंट से कहाँ गायब हो गई थी? तुम थी कहाँ अब तक?
वो मेरी तबीयत अचानक खराब हो गई थी, इसलिए मैं मेरी एक दोस्त जो डॉक्टर है उसके पास चली गई थी।
अभी तुम ठीक हो? चलो, तुम आराम करो। चलो।
राज काव्या को अपने साथ रूम में ले जाता है, जहाँ राज ने रूम को बहुत अच्छे से सजाया होता है काव्या के लिए।
ये सब क्या है?
तुम्हें लाइट्स बहुत पसंद है ना, इसलिए ये सब तुम्हारे लिए।
हाँ, लेकिन इसकी क्या ज़रूरत थी?
तुम मेरे लिए बहुत खास हो, इसीलिए मैं तुम्हारी ज़िंदगी का हर एक पल खास बनाना चाहता हूँ। I love you Kavya.
राज, मैं बहुत थक गई हूँ, थोड़ा आराम कर लूँ तो शायद अच्छा लगे।
हाँ तुम सो जाओ।
राज और काव्या सो जाते हैं। रात के तीन बजे काव्या की आँख खुल जाती है और आँख खुलते ही काव्या देखती है राज के सीने पर एक काला नाग फन बनाकर बैठा होता है।
ओह माय गॉड, क्या करूँ मैं अब?
काव्या धीरे धीरे से उठकर खड़ी हो जाती है और एक झटके से उस सांप को पकड़कर ज़मीन पर फेंक देती है। इतने में राज भी उठ जाता है।
क्या हुआ काव्या? तुम परेशान क्यों लग रही हो?
इतने में राज उस नाग को खिड़की से बाहर जाते हुए देख लेता है और जैसे ही मुड़कर काव्या को देखता है, काव्या राज को गले लगा लेती है।
मैं तो बहुत डर गई थी, कहीं वो नाग तुम्हें।
मुझे क्या? चलो कम से कम इसी बहाने तुमने मुझे गले तो लगा लिया।
मुझे प्यास लगी है, मैं पानी पीने जा रही हूँ।
मैं ले आता हूँ पानी।
नहीं, मैं खुद ले आऊँगी।
काव्या नीचे किचन की तरफ़ जा ही रही होती है। जैसे ही काव्या नीचे उतर रही थी, वो देखती है कि मोरनी दबे पांव घर के बाहर चली जाती है।
इतनी रात को बाहर कहाँ गई? ज़रूर अपने साथी से मिलने गई है। मुझे इसका पता लगाना होगा।
काव्या भी धीरे धीरे मोरनी के पीछे जाने लगती है। तभी रूम से राज आवाज़ देकर काव्या को बुलाता है।
काव्या, मेरे लिए भी लेते आना पानी।
मैं कल देखती हूँ इस मोरनी को।
इतना कहकर पानी लेकर अपने रूम की तरफ़ चली जाती है। दूसरी तरफ़ स्नेहा घर से बाहर निकलकर अपने असली रूप मोरनी में आकर कालगुरु के पास जाती है।
क्या करना है अब? इस नागिन ने तो नाक में दम कर रखा है। जल्दी ही इसे ठिकाने लगाना होगा, वरना ये राज को मुझसे छीन लेगी।
ये नागिन बहुत शातिर है। मुझे इसके लिए कुछ और सोचना होगा।
आप सोचते रहिए, मुझे पता है मुझे क्या करना है। अब देखो मैं इस नागिन का क्या हाल करती हूँ।
इस बात का ध्यान रखना कि हमें इस नागिन को मारना नहीं है, सिर्फ़ इसे कमज़ोर करना है, ताकि वक्त आने पर यह नागिन हमें नागमणि तक पहुँचा दे।
हाँ ठीक है ठीक है, तुम्हें नागमणि चाहिए, लेकिन मुझे तो सिर्फ़ राज चाहिए और मैं उसे पाकर ही रहूँगी किसी भी हाल में।
इसके बाद मोरनी घर चली जाती है। अगले दिन शाम को पार्टी में सभी लोग आ जाते हैं। पार्टी में बहुत सारा म्यूज़िक होता है। बहुत सारे लोग डांस कर रहे होते हैं कि तभी काव्या और राज सीढ़ियों से नीचे उतरकर आते हैं। दोनों ही दिखने में बहुत सुंदर लग रहे होते हैं। पार्टी में सभी लोग उनकी तारीफ़ करने लगते हैं।
रवीश और काम्या नीचे ही खड़े होते हैं। तभी रवीश काव्या को देखकर मन ही मन में कहता है,
खुश हो ले, आज तेरी खुशी का आखिरी दिन है। आज के बाद तू सिर्फ़ सपेरे की टोकरी में बंद रहेगी। देख ले, जितनी चकाचौंध तुझे देखनी है, देख ले।
इतना कहकर रवीश काव्या और राज का स्वागत करता है। उसके बाद राज काव्या के साथ कपल डांस कर रहा होता है। मन ही मन में।
राज, तुम्हारा प्यार मेरे मकसद को कमज़ोर कर रहा है। ना चाहते हुए भी मैं तुम्हारी तरफ़ खींची जा रही हूँ। ये क्या हो रहा है मुझे? मैं यहाँ सिर्फ़ अपने माँ बाप की मौत का बदला लेने आई हूँ। खुद को मज़बूत बनाना होगा मुझे।
क्या सोच रही हो काव्या?
इतना कहते ही राज के ठीक पीछे से शेखर आ जाता है।
हाय राज, हाय काव्या, कैसे हो तुम दोनों? यार जब भी मिलते हो, तुम दोनों डांस ही करते रहते हो। तुम भी डांस कर लो। मेरे पास कोई डांस पार्टनर नहीं है ना? क्या अपना डांस पार्टनर कुछ देर के लिए मुझे दोगे? हाँ हाँ बिल्कुल। लेकिन काव्या से पूछ लो, क्या वो तुम्हारे साथ डांस करना चाहती है? काव्या, क्या आप मेरे साथ डांस करेंगी? इसी बहाने मैं आपको और आप मुझे जान लेंगे।
राज काव्या को डांस करने का इशारा करता है। काव्या शेखर के साथ डांस करने के लिए तैयार हो जाती है। राज अपने परिवार के लोगों से बात करने लगता है। इतने में शेखर और काव्या डांस कर रहे होते हैं, लेकिन काव्या अपनी नज़र इधर से उधर घुमाकर देख रही होती है।
क्या हुआ? किसे ढूंढ रही हो?
किसी को भी नहीं।
कहीं तुम उस नाग को तो नहीं ढूंढ रही जो तुमने कल रात को देखा था?
तुम्हें कैसे पता कि कल रात मैंने एक नाग को देखा था?
क्योंकि वो कोई और नहीं, मैं ही हूँ। मुझे नागगुरु ने भेजा है तुम्हारी मदद के लिए। उन्होंने मुझे बताया कि तुम दुश्मनों के बीच में घिरी हुई हो।
लेकिन मुझे किसी की भी ज़रूरत नहीं है, तुम्हारी भी नहीं।
दूसरी तरफ़ स्नेहा एक गिलास में कुछ मिला रही होती है।
लो, हो गया काम तमाम। इस जहर से तू मरेगी तो नहीं, लेकिन कुछ दिनों के लिए तेरी शक्तियाँ नष्ट हो जाएँगी।
इतना कहकर स्नेहा हाथ में दो गिलास लेकर काव्या की तरफ़ बढ़ती है और स्नेहा एक कोल्ड ड्रिंक का ग्लास काव्या को देती है और एक कोल्ड ड्रिंक का ग्लास अपने पास रखती है। काव्या कोल्ड ड्रिंक पीने वाली ही होती है कि तभी अचानक से ही लाइट चली जाती है। कहानी जारी रहेगी।
कैसा लगा आपको हमारा आज का एपिसोड? हमें लाइक और कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएँ। आगे के एपिसोड देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल Anim Stories और हाँ, बेल आइकॉन ज़रूर दबाएँ ताकि आपको आने वाले सारे एपिसोड्स का नोटिफिकेशन मिलता रहे। New episodes only Anim stories पर।